नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। बिहार डीएलएड का आज दोनों शिफ्टों का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा चुका है। तो इस वीडियो में हम लोग जितने भी क्वेश्चन मिले हैं सारे के सारे देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, जंगल में लगने वाली जो आग है वो क्या कहलाती है? जंगल में लगने वाली आग कहलाती है दावानल। अगला है, मौलिक कर्तव्यों को कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर छिहत्तर का बयालीसवां संविधान संशोधन के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। और कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आते हैं मौलिक कर्तव्य? इक्यावन का या इक्यावन ए। अगला है, मनोनुकूल का संधि विच्छेद बताओ। तो ये हो जाएगा मनाधन अनुकूल। नेक्स्ट है, न्यूटन के पहले नियम को किस नाम से जाना जाता है? तो न्यूटन के पहले नियम को जड़त्व के नियम के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, गुरुत्वीय त्वरण का मान सबसे कम जो है वो कहाँ पर होता है? तो वो होता है विषुवत रेखा पर। अगला क्वेश्चन है, हास्य गैस का रासायनिक सूत्र बताओ। तो N two O, nitrous oxide इसको कहते हैं। अगला है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में और किसके द्वारा की गई थी? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई थी। अगला है, बूझे चूने का रासायनिक सूत्र बताओ। तो बूझे चूने का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। पानीपत के युद्ध से प्रश्न था, तो हम लोग पानीपत के युद्ध के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। और पानीपत का द्वितीय युद्ध की बात करें तो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में। और पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था। अगला है, आत्महत्या की थैली के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिएगा इस क्वेश्चन क्या कहता है, आत्महत्या की थैली के नाम से किसे जाना जाता है? तो लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। अगला है, पानी को मानचित्र पर कौन से रंग से दर्शाते हैं या दिखाते हैं? तो ये हो जाएगा नीला। अगला है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो बिहार के वैशाली जिले में कुंडग्राम में हुआ था।
अगला है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो कुमारगुप्त प्रथम ने की थी। नेक्स्ट है, पहले पृथ्वी सम्मेलन कौन सी जगह पर हुआ था? पहला पृथ्वी सम्मेलन तो रियो डी जेनेरो ब्राज़ील में हुआ था। अगला है, मगही कौन सी भाषा की बोली है? तो ये हो जाएगा बिहार की बोली हो जाएगी। नेक्स्ट है, चंद्रमुखी में कौन सा समास है? तो देखिए चंद्रमुखी में समास की बात करें तो इसमें हो जाएगा कर्मधारय समास। अगला है, चींटियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? चींटियों के अध्ययन को कहते हैं मर्मिकोलॉजी। और ऐसे अगर पूछा जाता है पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। मकड़ियों के अध्ययन को ओर्कोलॉजी। अगला है, आम खाया जाता है में कौन सा वाच्य है? तो आम खाया जाता है इसमें वाच्य हो जाएगा कर्म वाच्य। नेक्स्ट है, काव्य की शोभा बढ़ाने वाला शब्द को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं अलंकार। अगला है, फलों को पकाने में किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो फलों को पकाने में एथिलीन नामक गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, झारखंड में कौन सा अयस्क मिलता है? झारखंड में यूरेनियम नामक अयस्क मिलता है। नेक्स्ट है, उच्चारण में कौन सी संधि है? उच्चारण में संधि हो जाएगी व्यंजन संधि। नेक्स्ट है, सदैव का संधि विच्छेद बताओ। सदैव का संधि विच्छेद होता है सदा सदा धन एव, और इसमें संधि हो जाएगी वृद्धि संधि। अगला है, विद्युत धारा को कौन से यंत्र से मापते हैं? तो विद्युत धारा को आमीटर के द्वारा मापा जाता है। अगला है, बार एंड पीस किसकी किताब है? तो लियो टॉलस्टॉय की किताब है बार एंड पीस। अगला है, जिसकी उपमा ना की जा सके उसको क्या कहेंगे? जिसकी उपमा ना की जा सके उसको कहते हैं अनुपम। अगला है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है? गुब्बारे में देखिए गैस भरी होती है हीलियम व हाइड्रोजन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान भरना मुहावरे का अर्थ बताओ। कान भरना मुहावरे का अर्थ होता है चुगली करना या किसी के मन में किसी के लिए गलत बात कहना। नेक्स्ट है, हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर बना है? तो महानदी। और ये कहाँ पर है? उड़ीसा में। और इसको उड़ीसा का शोक भी कहते हैं, उड़ीसा का शोक महानदी को। <clears throat> अगला अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध बताओ। तो इसमें क्या है? संवैधानिक मशीनरी की विफलता के आधार पर भारत के किसी भी राज्य पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। अगला है विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलाम्ब। विटामिन से प्रश्न था तो सारे विटामिन देख लेते हैं। जैसे विटामिन ए का केमिकल नेम क्या होता है? रेटिनॉल। विटामिन बी का chemical name thiamine. Vitamin C का एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल। विटामिन ई का टोकोफेरॉल और विटामिन के का फिलोक्विनोन। अगला है एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या होता है? एथेनोइक एसिड। और इसका फार्मूला क्या होता है? C S three C double O H. अगला है मोटे अनाजों में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पाया जाता है? मोटे अनाजों में प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है। नेक्स्ट है अंश का विशेषण बताओ। अंश का विशेषण होता है आंशिक। नेक्स्ट है रोवर्स कप कौन से खेल से संबंधित है? तो ये हो जाएगा फुटबॉल से संबंधित है रोवर्स कप। नेक्स्ट है वुड स्पिरिट किससे कहते हैं? वुड स्पिरिट कहते हैं मेथेनॉल को। अगला है मसाला उद्यान या मसालों का बगीचा के नाम से कौन जाना जाता है? केरल। छंद का उल्लेख कौन से वेद में मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में। विभवांतर को मापने का यंत्र कौन सा होता है? तो विभवांतर को कौन से यंत्र से मापा जाता है? तो वोल्ट मापी से। अगला कोशिका का आनुवंशिक पदार्थ क्या है? डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। अगला है दिल की धड़कन को नियंत्रित करने वाला जो हार्मोन होता है तो वो कौन सा होता है? एड्रेनालाइन। प्रकाश के विद्युत प्रभाव की खोज किसने की? तो रुडोल्फ हर्ट्ज ने की थी। भारत के पहले गृह मंत्री का नाम बताओ। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है देवासुर में कौन सा समास है? देवासुर में द्वंद्व समास हो जाएगा। रॉलेट एक्ट कब आया था? अगला क्वेश्चन है, तो ये आया था उन्नीस सौ उन्नीस में आया था। इसरो की स्थापना कब और किसने की? इसरो की स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। और किसके द्वारा की गई? विक्रम ए साराभाई के द्वारा की गई। अगला है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बुक किसकी है? तो चार्ल्स डार्विन की। सांभर झील कहाँ पर स्थित है? अगला क्वेश्चन है, तो भारत के राजस्थान के जयपुर जिले के सांभर लेक टाउन में स्थित है सांभर झील। पीला सोना किसको कहा जाता है? पीला सोना कहा जाता है सोयाबीन को। केप ऑफ गुड होप का संबंध किससे है? दक्षिण अफ्रीका से। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।